नमस्तार आप देख रहे हैं दन्यूद पोस्ट और मैं है पंच्छब। हम आज एक ऐसे मुद्दे को लेकर आए हैं जो विगत तीन महिनों से चर्चा में। मामला है तुमका का ग्रामीन विकास बिशेश प्रमंगर। तिन महिने पूर्ब इस विभाग में एक करोड ब्यालिस लाक रुपई ये सरकारी राष्टी की गवन की प्रात्मी की नगर्थाना में तक पुलिस का अनुसंधान जारी है और इस मामले में भी तक तीन लोगों की ग्रफ्तारी भी हुए हैं जिसमें दो विभाग के करने हैं और एक राजेस कुमार नामग वहती है जिसके खाता में रुपई आ गया जब तक राजेस की ग्रफ्तारी नहीं हुई थी तो विभाग और पुलिस सभी राजेस को ही मुख्य आरोपी मानकर अनुसंधान कर दो लेकिन जब राजेस की ग्रफ्तारी हुई तो मामला और राजेस ने अपने बयान में पुलिस को बताया कि वह महज 10% कमिशन के नाम पर अपने खाता में रुपईया मंगाया था और रुपईया आते ही अपना कमिशन लेकर तमाम रुपईया को जिसके एकाउंट में ट्रांसफर क्या गया है वही इसका मुख्य आरोपी है उसके पुलिस जो दो या तीन नाम सामने आये उसकी ग्रफ्तारी का प्रियास अभी भी कर रही है लेकिन इस बीच दो दिन पुर्व एक बार फिर ग्रामीन विकास विशेश प्रमंगल शर्चा में आ गया अब इसे संजोग कहें या साजिस लेकिन दो दिन पुर्व डंगाल पा संजोग या साजिस यह अभी कहना मुश्किल है यह तो अनुसंधान के बाद ही पता चलेगा लेकिन जितने लोग जितनी मुह उतनी बातें आ रहे हैं बाजार में आम लोग जो है उस गवन और इस हत्या को जोड़ कर देख रहे हैं वैसे इस मामले में पुलीस अभी तक है खुल कर बोलने के लिए तयार नहीं है तो इसका ही कहना है अनुसंधान जारी है लेकिन जब सूचना मिलने पर दीप के परिजन रांची से जुमका पहुंचे खो तो उन्होंने जुमका पुलीस और ग्रामीन विकास विशेश प्रमंडल पर कुछ कंभीर आरोप भी लगा जब सारा कुछ हो गया आरोपी पकड़ा गया आरोपी पंकज वर्मा था और उसका एक और असिस्टेंट था जो अपरेक्टर था क्या नाम था परेक्टर पवन भी पकड़ा गया है जब उनलों को जेल घेज दिया गया है उसके बाद से थाना से 7 लाख रूपया मांगा ग परिजनों के इस पूरे मामले का राजनीती करण भी सुरूप हो गया है पुर्व मंत्री लूईस मरांडी दीप सुरिवास्तप के परिजनों से नहीं और उन्होंने इसे दुखत बताए पूरे मामले की न्याई किया सीबी आई जाच की मांग की और इसी बहाने राज्य सरकार पर जम करनी साना साथ जो ग्रामिन अभिकास भीवाग का बिस्तेस प्रमंडल में कुछ दिन पहले हम लोग सुने थे एक करोड़ यालिस लाग का कुछ गोटाला हुआ था या किसी अकाउंट पर पैसा चला गया था तो वह आपस हुआ नहीं हुआ यह तो विभाग ही जाने लेकिन उसी विभाग में यह दिप काम करता था और हमें जहां तक समझ में आ रहा है इतनी बड़ी रकम का जो गोट कर्टमेंट में थे तो उसी के आधार से इनको हत्या कर दी गए कि हो सकता है इनके पास बहुत सारा चीजे सामने आता इनके माधियम से तो इसलिए इसको रास्ता से हटा दिया गया है और हम निस्षीत रूप से बोल रहे हैं कि बरतमान में यहां सासन नाम का कोई चीज नह इपनी पत्मी से जब बात कर रहा था तो उस समय ने बताया था कि वह संतोय सके साथ अब पुलीस उस संतोस की तलास कर रही है जिस संतोस के साथ मौत से कुछ घंटे पहले दीप स्रीवास्तर उसकी गिरफ्तारी के लिए जगा जगा छापे मारी भी की जा रही है लेकिन अभी तक वह परार लगाया जाए परिजन जो आरोप गंभीर आरोप लगाये हैं उसमें साथ लाख रुपईये की जिमान की गई तो ग्रामीन विकास विशेश्ट मंडल के तमाम कर्मियों ने रासी एककत्रित कर गुलका पुलीस को इस केस को मैटरलाइज करने के लिए यह पंचनता है अब इस बाबत जब हमारी बात एक्सक्यूटिव अफसर से दूए तो वह से बाहर है उन्होंने इसका खंड़न के उनका कहना है आरोप बेगुल्याद है उन्होंने यह भी कहा है जैकि जब अगर यह आरोप लगा है तो अब पुलीस इस बिंदू पर भी निस्पक्ष जाच करे ताकि मामला अस्पस्त हो जाए खेट गवन और हत्या इस दोनों माम मामले को जोड़कर देखना उचित होगा या नहीं यह तो अभी नहीं कहा जा सकता है लेकिन यह संजोग कहें कि उस दीप इसी बिभाग में काम करता था जिस बिभाग में एक कड़ोर 42 लाक रुपई यह सरकारी रासी का गवन हुआ था पुलीस का अनसंधान कब तक पुर करते हैं यह तुमका पुलीस के लिए बहुत बड़ी चुनाती होगी दानियूज पोस्ट के लिए तुमका से पंचन की अच्छा है